नमस्कार, आप सभी का स्वागत है AnA NEWS में और मैं हूं आपके साथ सिमी। कृषि कानूनों के खिलाफ जारी किसानों के आंदोलन को एक महीने होने को है। दिल्ली में जारी कड़ाके की ठंड के बीच भी हजारों किसान सीमाओं पर डटे हुए हैं और अपनी मांग पूरी करने को कह रहे हैं। सरकार किसानों से चर्चा करना चाह रही है, लेकिन अब किसानों की ओर से अपने आंदोलन को धार दी जा रही है ताकि लड़ाई लंबी चल सके। जी हाँ, किसानों ने अपने आंदोलन को लंबा चलाने का ऐलान पहले ही कर दिया था, लेकिन अब धीरे-धीरे इसके कई चरण सामने आ रहे हैं। किसानों की ओर से अभी तक भारत बंद और एक दिवस से ऐलान किया जा चुका है, लेकिन अब कुछ अलग तैयारी है। जी हाँ, आपको बता दें, किसानों ने सोमवार को फिर एक दिवसीय उपवास बुलाया है। ये करीब एक दर्जन से अधिक संगठनों द्वारा बुलाया गया है। किसानों ने पहले भी ऐसा ही एक उपवास बुलाया था। किसान वक्त वक्त पर इस तरह का एक दिवसीय उपवास करेंगे, यानी जब सोमवार को बैठे किसानों का उपवास खत्म होगा तब मंगलवार को एक नया ग्रुप उपवास पर बैठेगा। जी हाँ, 23 दिसंबर को किसान दिवस है। ऐसे में आंदोलनकारी किसानों ने बड़ी तैयारी की है। किसानों का कहना है कि इस दिन लोग अपने घर पर दोपहर का खाना ना बनाएं और किसान के आंदोलन का समर्थन करें। किसानों ने पहले ही देश भर के नेशनल हाईवे को टोल मुक्त करने की बात कही थी। अब 25 दिसंबर से 27 दिसंबर तक हरियाणा के सभी टोल नाके पूरी तरह से मुक्त होंगे और किसानों के हवाले रहेंगे। जी हाँ, इस दौरान किसी को टोल देने की जरूरत नहीं होगी। हर महीने के आखिरी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मन की बात करते हैं। इस बार 27 दिसंबर को जब ये होगा तब किसान उस वक्त थाली पीटेंगे। आपको बता दें कि कोरोना के खिलाफ लड़ाई में पीएम मोदी ने थाली पिटवाई थी, अब उन्हीं के तरीके को किसान अपना रहे हैं। किसान नेताओं ने अपील की है कि जब तक मन की बात में पीएम बोले, लोग अपने घर पर थाली पीटे। जी हाँ, जमीन पर लड़ाई के अलावा किसानों ने सोशल मीडिया पर भी लड़ाई तेज की है। बीते दिनों में किसान एकता मोर्चा ने सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर उपस्थिति दर्ज कराई, जहां आंदोलन से जुड़े अपडेट दिए जा रहे हैं। बीते दिन किसान एकता मोर्चा का फेसबुक पेज बंद हुआ था, लेकिन विवाद के बाद फिर खोल दिया गया। किसानों ने इसके अलावा एनडीए के सांसदों नेताओं से उनके आंदोलन का समर्थन करने की अपील की है, जबकि अन्ना हजारे भी किसानों के समर्थन में आंदोलन करने की बात कर रहे हैं। जी हाँ, एक और किसान ने अपने आंदोलन को धार दी है तो दूसरी ओर सरकार फिर बातचीत का प्रस्ताव रख दिया है। पीएम का आरोप है कि विपक्ष किसानों को गुमराह कर रहा है। पीएम मोदी भी 25 दिसंबर को फिर से किसानों से संवाद करेंगे। ऐसे ही खबरों को देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।